जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का द Krishna classes में। दोस्तों यूके ट्रिपल एस सी और यूके पीएससी से संबंधित सभी प्रकार की अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। यूके ट्रिपल एस सी और यूके पीएससी के जितने भी पेपर है उसके लिए आप सभी के बीच प्रैक्टिस सेट लाए जा रहे हैं। तो इसी के चलते आज आप सभी के लिए कंप्यूटर के कुछ क्वेश्चन लेकर आया हूँ। ये यूके पीएससी की परीक्षाओं में काफ़ी फ़ायदेमंद रहने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन। अगर वीडियो पसंद आता है दोस्तों तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए करें। संगणकों में आईसीपी चिप प्राय बने होते हैं, किसके बने होते हैं दोस्तों? बात वही है, मैं इसका आंसर बताऊंगा, आपको क्या करना है, पॉज करना है और वीडियो को देखते रहना है। तो इसका आंसर है सिलिकॉन। ठीक है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है दोस्तों? Charles Babbage. इसमें सोचने वाली कोई बात नहीं है। आंसर दोस्तों इसी तरह रहने वाले हैं, जो यूके पीएससी डालता है लेवल बिल्कुल हल्का डालता है और बच्चा इसी में गलती कर देता है। आसान आसान से क्वेश्चन नेगेटिव की वजह से बाहर रहने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग <clears throat> कौन सा है दोस्तों? महत्वपूर्ण भाग सीपीयू। ठीक है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। ये पिछली प्रतियोगी परीक्षाओं में आए हुए क्वेश्चन है, वही क्वेश्चन मैं लेके आया हूँ। एक किलोबाइट एक केबी होता है, किसके बराबर होता है दोस्तों? 1024 बाइट के। ठीक है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। सिम का पूरा रूप है, सिम का पूरा रूप क्या है दोस्तों? सब्सक्राइब्स आइडेंटिटी मॉड्यूल। ध्यान रखना इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक पेन ड्राइव है, एक पेन ड्राइव क्या है? एक हटाए जाने वाली द्वितीय भंडारण एकक। इसको आप एक पेन ड्राइव से परिभाषित कर सकते हैं। वीडियो मेल से हम क्या भेज सकते हैं? बिल्कुल क्या भेज सकते हैं? ग्राफिक्स भी भेज सकते हैं, वीडियो क्लिप्स भी भेज सकते हैं, वीडियो मैसेज भी भेज सकते हैं। तो आंसर क्या है इसका? डी। ठीक है, प्रथम वेब ब्राउजर है, प्रथम वेब ब्राउजर कौन सा है दोस्तों? World wide web. ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं बता देता हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे आने वाली सभी प्रतियोगिताएं जैसे यूके पीएससी की जितनी भी परीक्षाएं हैं उसमें आ सकता है ये क्वेश्चन। BIOS का विस्तृत रूप क्या है? क्या है इसका विस्तृत रूप दोस्तों? तो इसका आंसर है दोस्तों basic input output system. BIOS का जब भी आपसे पूछेंगे विस्तृत रूप तो क्या होगा? Basic input output system. आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट।
निम्नलिखित उत्पादों में से कौन सा उत्पाद पेंटियम ब्रांड नाम से बेचा जाता है? कौन सा उत्पाद भेजा जाता है दोस्तों? तो इसका आंसर है दोस्तों माइक्रो प्रोसेसर। ठीक है, वीडियो पसंद आ रही दोस्तों तो लाइक ज़रूर करना और शेयर भी ज़रूर करना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको देखने को मिलेंगे, ज़रूर मिलेंगे पेपर में। डब्ल्यू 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 के आविष्कारक तथा प्रवर्तक है, जो हम डब्ल्यू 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 लिखते हैं उसके आविष्कारक और प्रवर्तक कौन है? टिम बर्नर्स ली। ठीक है, बिल्कुल हल्के क्वेश्चन लेकिन परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन है। मैं बता रहा हूँ ये सभी क्वेश्चन परीक्षाओं में पूछे गए हैं। भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने किया है? परम का दोस्तों विकास किसने किया है? तो इसका आंसर है सी डाक पुणे। ठीक है, कंप्यूटर डेटा की सबसे छोटी इकाई है, सबसे छोटी इकाई कंप्यूटर डेटा की क्या है? बिट। ठीक है, आगे बढ़ेगा next question. Michael Angelo virus है, क्या है? माइकल एंजेलो वायरस ये एक कंप्यूटर वायरस है। ठीक है, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। <clears throat> Assembler का कार्य है, क्या कार्य है दोस्तों असेंबलर का? असेंबलर का कार्य है असेंबली भाषा को यंत्र भाषा में परिवर्तित करना। <clears throat> ठीक है, हमेशा ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे नेक्स्ट बढ़ेंगे हम, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। कंप्यूटर वायरस होता है, क्या होता है? फफूंद होता है, बैक्टीरिया होता है, I C seven three four four या फिर सॉफ्टवेयर प्रोग्राम। तो ये होता है एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम। आपने देखा होगा कभी भी कोई प्रोग्राम बना के किसी के उसमें भी अटैक कर सकता है। तो कंप्यूटर के प्रोसेसर की गति को निम्नलिखित में से किसमें मापा जाता है? किसमें मापा जाता है दोस्तों? इसका आंसर है गीगाहर्ट्ज। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्रह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डॉट कॉम क्या निरूपित करता है? क्या निरूपित करता है दोस्तों डॉट कॉम? सभी लोग पॉज करके आंसर देंगे, अपनी ओर से भी कोशिश करेंगे सभी लोग। संचार क्षेत्र निरूपित करता है डॉट कॉम। <clears throat> एक हिप भी होता है, hip H T T P कुछ भी होता है डॉट हिप करके, तो का पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम क्या है दोस्तों? इसका पूरा नाम है, आप पॉज करिए फिर इसका नाम सोचिए। इसका पूरा नाम है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। ठीक है, ये होता है हिप, आपने वेबसाइट में देखा होगा। <clears throat> सूचना राजपथ किसे कहते हैं? सूचना राजपथ किसे कहते हैं दोस्तों? इंटरनेट को। ठीक है, सूचना राजपथ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। कंप्यूटर ग्रिड होता है, कंप्यूटर ग्रिड, क्वेश्चन नंबर 21, कंप्यूटर ग्रिड क्या होता है? एक सॉफ्टवेयर अवसंरचना जिसमें कई अभिकलन प्रतिष्ठान जुड़े होते हैं। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। <clears throat> ये क्वेश्चन ऐसे है, अगर आप कहीं ऐसी जगह बैठे हैं आराम से म्यूट करके आप वीडियो को चला सकते हैं और देख सकते हैं इनके आंसर, खुद भी पॉज करके लगा सकते हैं। ओरेकल है, क्या है ओरेकल? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। क्या है? डेटाबेस सॉफ्टवेयर। ठीक है, सभी क्वेश्चन पुरानी परीक्षाओं में आए हैं, इतना मैं बता दूं। वीडियो पसंद आए तो आप लाइक जरूर करना। भारत में सिलिकॉन वैली है, सिलिकॉन वैली बेंगलुरु, कहाँ पर है? बेंगलुरु में। ठीक है, भारत का कंप्यूटरीकृत डाकघर है, कौन सा डाकघर है, कहाँ पर है? सॉरी, नई दिल्ली का जो डाकघर है वो कंप्यूटरीकृत डाकघर है पूरा का पूरा। प्रथम, सॉरी प्रथम कंप्यूटरीकृत। ठीक है, क्वेश्चन पढ़ने में थोड़ा सा दिक्कत हो गया था, प्रथम इसमें है दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना है। पहला कंप्यूटर भारत में कब और कहाँ लगाया गया? पहला कंप्यूटर कहाँ और कहाँ लगाया गया? तो 1955 में लगाया गया था कलकत्ता में, आईएसओ। कौन सा लगाया गया था? आईएसओ 1955। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थोड़ा सा कभी-कभी क्वेश्चन पढ़ने में दिक्कत हो जाता है तो ऐसा लगता है कि ये आंसर कहाँ से आ गया, इस टाइप का। तो इसका दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये आप सभी के लिए आंसर है। और अगर वीडियो पसंद आता है दोस्तों तो लाइक ज़रूर क्या करें और कमेंट भी कर लिया करें और शेयर करना ना भूले। वीडियो पसंद आए या ना आए आपको शेयर आगे करना चाहिए, क्योंकि काफ़ी लोगों तक ये वीडियो जाना चाहिए। मेरा मकसद कम क्वेश्चंस बनाने का है और जिससे कि वो क्वेश्चन ऐसे हो जो यूकेपीएससी के आसपास घूमते हो, वो परीक्षाओं में आते हो, उन्हीं क्वेश्चन बनाने का है। ज़्यादा क्वेश्चन करके मैं आप सभी का सरदर्द नहीं करना चाहूँगा, क्योंकि आजकल हर वीडियो में आप देख सकते हैं, हर यूट्यूब चैनल पे क्वेश्चंस आ रहे हैं इस तरह से। तो थोड़ा सा मेरा यही मकसद है कि आप कम समय में ज़्यादा ज्ञान अर्जित करो, क्वेश्चंस भी लिमिट रहे, लेकिन वो पेपर में आने की उसकी पूरी पूरी संभावना रहे। इसलिए पुराने जो परीक्षाएँ हैं उन्हीं में से क्वेश्चन लिए जा रहे हैं। बाकी दोस्तों अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। कनिष्ठ सहायक का पेपर बहुत नज़दीक आ गया है, तो आप सभी को क्या करना है, पढ़ते रहना है और अपना भी ध्यान रखना है, अपनों का भी ध्यान रखना है। अपनों का ध्यान रखना ज़रूरी है। आपने जब भी देखा हो, मैंने कहा है अपना और अपनों का ध्यान ज़रूर रखना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।